नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हम बात करेंगे रसायन विज्ञान के बारे में और आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि रसायन विज्ञान की उत्पत्ति कैसे हुई और रसायन विज्ञान का जनक कौन है। इसमें आज का टॉपिक मुख्य है द्रव्य, परमाणु, अणु, तत्व, यौगिक आदि। तो जल्दी से वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे रसायन विज्ञान के बारे में। तो सबसे पहले आती है रसायन विज्ञान की परिभाषा। तो दोस्तों परिभाषा कुछ इस प्रकार है। रसायन विज्ञान की मतलब विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत द्रव्यों के गुणों, संगठन व क्रिया प्रतिक्रिया का अध्ययन किया जाता है, रसायन विज्ञान कहलाता है। तो दोस्तों हम आगे चलते हैं। तो दोस्तों उत्पत्ति मतलब रासायनिक विज्ञान की उत्पत्ति किस प्रकार हुई है। तो दोस्तों रसायन विज्ञान शब्द की उत्पत्ति कीमिया नामक शब्द से हुई है। प्रारंभ में रसायन विज्ञान को केमी कमिटेटिंग कहा जाता था। तो हम आगे चलते हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, आधुनिक रसायन विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा लेवोसिए। दोस्तों लेवोसिए को आधुनिक रसायन विज्ञान का जनक कहा जाता है। तो दोस्तों हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्रव्य क्या है? तो दोस्तों इसका उत्तर कुछ इस प्रकार है। द्रव मैटर वह है जो स्थान घेरता है तथा जिसका कुछ द्रव्यमान होता है। द्रव्य की तीन अवस्था होती है, ठोस, द्रव्य, गैस। तो दोस्तों इन तीनों के अलावा इसकी दो और अवस्थाएं होती है जिसे प्रवस्थाएं कहते हैं, जो हाल ही में चर्चा में आई है। दोनों है प्लाज्मा तथा बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट या फिर बीईसी। तो दोस्तों कुल मिला के ये पांच द्रव्य की पांच अवस्थाएं हो गई है। तो हम आगे चलते हैं। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है, परमाणु क्या है? तो इसका उत्तर कुछ इस प्रकार है। तो दोस्तों द्रव्य का वह सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र रह सकता है तथा उसके सभी रासायनिक गुणों को प्रदर्शित करता है, परमाणु कहलाता है। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे। और यह अनेक सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है, जिनमें प्रमुख तौर पर इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन व प्रोटॉन आते हैं। तो हम चलते हैं आगे। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है, अणु क्या है? तो दोस्तों इसका उत्तर कुछ इस प्रकार है। अणु किसी तत्व या यौगिक का वह सूक्ष्मतम कण जो सामान्य दशाओं में स्वतंत्र रह सकता है।
और यह द्रव्य के सभी गुणों को प्रदर्शित करता है। यही दोस्तों अणु कहलाता है। तो दोस्तों इसका निर्माण दो या दो से अधिक परमाणुओं के निश्चित अनुपात में जुड़ने से होता है। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे और देखते हैं अणु के उदाहरण। तो दोस्तों अणु अणु का उदाहरण है जल यानी एच टू, अमोनिया यानी एन एच थ्री और कार्बन डाइऑक्साइड यानी सी ओ टू। तो दोस्तों इसके अलावा भी इसके बहुत सारे उदाहरण हैं, तो ये उदाहरण प्रमुख तौर पर है। तो हम चलते हैं आगे और हमारा अगला क्वेश्चन है तत्व क्या है। तो दोस्तों इसका उत्तर कुछ इस प्रकार है। तो दोस्तों इनमें केवल एक ही प्रकार के परमाणु होते हैं। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे। तो दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है अभी तक ज्ञात तत्वों की संख्या कितनी है। तो दोस्तों अभी तक ज्ञात तत्वों की संख्या 118 तत्व है, जिनमें चौरानवे तत्व प्राकृतिक है। तो हम चलते हैं आगे। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है द्रव्य अवस्था में पाए जाने वाली धातु। जो दोस्तों दो धातु आमतौर पर ठोस अवस्था में पाई जाती है, लेकिन कुछ धातुएं जो है जो द्रव्य अवस्था में भी पाई जाती है। तो वो कौन सी है? तो वह है दोस्तों ये धातु है पारा व ब्रोमीन। दोस्तों पारा व ब्रोमीन द्रव्य अवस्था में पाए जाते हैं। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है सबसे भारी तत्व कौन सा है। तो दोस्तों इसका उत्तर कुछ इस प्रकार है। तो दोस्तों अन अनसेप्टियम हाल ही में खोजा गया सबसे भारी तत्व और दोस्तों इसका परमाणु क्रमांक 117 है। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे। तो दोस्तों कुछ पदार्थों की कठोरता का क्रम कुछ इस प्रकार है। तो दोस्तों ये पर मतलब ये पदार्थ है डायमंड, फिर फिर आता है कार्डम, फिर आता है टोपिच और फिर आता है कर्टिच और फिर आता है लेड। तो दोस्तों इनका कठोरता का क्रम कुछ इस प्रकार। तो दोस्तों डायमंड सबसे कठोर होता है, उसके बाद कार्डम आता है, उसके बाद टोपिच आता है, उस, उसके बाद कैविटिच आता है और उसके बाद लेड आता है। दोस्तों हम चलते हैं आगे। तो दोस्तों पृथ्वी पर पाए जाने वाले प्रमुख तत्व। तो दोस्तों ये चार तत्व है जो पृथ्वी पर प्रमुख तौर पर पाए जाते हैं, जिनमें सबसे ऊपर है ऑक्सीजन जो उनचास पॉइंट नौ परसेंट पाया जाता है पृथ्वी पर, और सिलिकॉन छब्बीस दशमलव जीरो परसेंट और एल्यूमिनियम सात पॉइंट पाँच परसेंट और लोहा चार पॉइंट एक परसेंट पृथ्वी पर पाए जाते हैं। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे। और दोस्तों अगला क्वेश्चन है मानव शरीर में पाए जाने वाले प्रमुख तत्व। तो दोस्तों मानव शरीर में प्रमुख तौर पर ये चार तत्व पाए जाते हैं, जिनमें ऑक्सीजन पैंसठ परसेंट, कार्बन अठारह परसेंट, हाइड्रोजन दस दशमलव जीरो परसेंट और नाइट्रोजन छः परसेंट है। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे।
तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है, यौगिक क्या होता है? तो दोस्तों इसका उत्तर कुछ इस प्रकार है। तो दोस्तों वह शुद्ध पदार्थ जो दो या दो से अधिक तत्वों के निश्चित अनुपात में गठित हुए रासायनिक संयोग से बनता है उसे यौगिक कहते हैं। तो दोस्तों इसका उदाहरण जल है और दोस्तों इसके अलावा भी इसके बहुत सारे उदाहरण हैं। तो दोस्तों ये थे साइंस के कुछ मोस्ट टॉपिक। तो अगर आप ऐसे ही और वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना। तो मैं मिलता हूँ रासायनिक विज्ञान के एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ और नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।